हेलो गाईज आएम सपना सिंग वेलकम टू माई चैनल और आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी इवनिंग पुजा रूटीन तो चलिए मैं दिखाती हूं कि मैं अपनी इवनिंग पुजा रूटीन कैसे सुरू करती हूं तो सबसे पहले मैं सुबग के जितने भी फूल मैंने चड़ाया था भगवान जी को सारे के सारे में उठा लूँगे तो मैंने सुबह में जितना भी फूल चड़ाया था भगवान जी को सारा का सारा में उठाके अभी पूरा क्लीन कर लूँगे अब मैंने सारे फ्लावर्स देख रहे हैं जितने भी फूल थे मैंने सब साप कर लिया है और अब जो भी सुबह में मैंने पूजा किया था ये देखिए ये मेरा परसादी का प्लेट है इसको मैं साइड हटा दूँगी और इसे रात भर में से छीटिया अब जाएंगे अब दो दीपक जलाऊंगी एक मैं तुलसी जी में देती हूं और एक मैं भगवान जी को जलाती हूं तो ये दो दीपक में तयार कर लूँगी तो देखिए मैंने दो दीपक जलाए एक तुलसी जी को मैं जाके दूँगी जिससे मैं ले जाओंगी मैं वही जाके जलाती हूं और एक मैं ये यहां अभी जलाके पिखाऊंगे ओम कर पूरगारम कर नावितारम संसारिसारम भुजगें दिहारम सदावसंतम इत्यारविंदे भवं बवानी शैतम नमाम उसके बाद मैं अगर बत्ती जलाती हूं सारे भगवान को दिखा के फिर मैं से लगा देती हूं उसके बाद फिर मैं कपूर से सारे भगवान जी को आरती करती हूं मैं कपूर जला के सारे भगवान जी के आरती करती हूं ऐसे गोल गुमा के और फिर अपने दोनों हातों से सारे भगवान जी को आपको दिखाना है और फिर दोनों हातों से खुद भी आरती ले लेनी है और फिर आप ऐसे इसमें जल लेके और सारे भगवान जी को ऐसे गोल गोल घुमा के यहाँ पर आपको डाल लेना है और परणाम कर लेना और आप जो आसनी जिस पे आप बैठते हो इसके नीचे भी थोड़ा सा सापको जल दे गए ऐसे जल आपको देना है और ऐसे अपने हाथों से करके आपको अपने दोनों आखों पर लगा लेना है ऐसे आपकी संध्या की पूजा हो जाएगी मैं ऐसे ही संध्या की आर्थी करती हूं और अगर दोस्तों आपको मेरा कुछ भी अगर आपको लगा होगा गलत तो प्लीज म लगे कि नहीं कुछ और होना चाहिए तो आप प्लीज जरूर मुझे कमेंट कीजिए और बताईएगा मैं उसे करने की कोसिस करूंगी और यह दिया मैं जाके अब तुलसी जी में दिखाऊंगे मैं सारे घर में इसको जलाने के बाद सारे घर में दिखाने के बाद मैं तुलस